bjp के चाणक्य amit shah की नजर अब ममता के किले पर लगी हुई है। Amit shah पश्चिम बंगाल के दो दिवसीय दौरे पर हैं, जहां bjp ममता के किले की नींव हिलाने की रणनीति तैयार कर रही है। पश्चिम बंगाल में बयालीस लोकसभा सीट हैं। Amit shah ने इसके लिए बाईस सीटों का Target रखा है। हालांकि पश्चिम बंगाल bjp ने modi को खुश करने के लिए छब्बीस सीटें जीतने का ब्लूप्रिंट अभी से तैयार कर लिया है। पिछले कुछ समय में bjp ने राज्य में अपनी पकड़ को पहले से ज्यादा मजबूत किया है। अभी हाल ही में हुए पंचायत चुनाव में bjp कांग्रेस और लेफ्ट पार्टियों को पछाड़ते हुए दूसरे नंबर पर पहुंच गई थी। आपको बता दें कि दो हज़ार चौदह के लोकसभा चुनाव में bjp को सिर्फ दो लोकसभा सीट पर ही जीत हासिल हुई थी, जबकि mamata banerjee की tmc ने चौंतीस सीटों पर जीत हासिल की थी। वहीं कांग्रेस और C P एम को भी महज दो दो सीटों पर ही संतोष करना पड़ा था। दो हज़ार उन्नीस में कांग्रेस और लेफ्ट पार्टियां फिर से एक साथ मिलकर चुनाव लड़ेंगी। ऐसे में ममता को कांग्रेस गठबंधन के साथ साथ bjp का भी सामना करना होगा। bjp का मानना है कि कांग्रेस लेफ्ट का गठबंधन ममता के वोटरों को काटेगा, जिसका सीधा फायदा bjp को मिलेगा। bjp जिन सीटों पर फोकस कर रही है उनमें ज्यादातर नॉर्थ बंगाल और साउथ बंगाल से हैं।